जिला परिशत क्रमचारियों की पैंडाउन हर्ताल लगातार जारी है। जिला परिशत क्रमचारियों की पैंडाउन हर्ताल लगातार जारी है। हम 22 मर्सों से पंचैती राज विभाग में अपने को पंचैती राज क्या ग्रामनि विकास विभाग का करमचारी मानते तो। मगर हमारा दुरुभाग्य ये है कि जैसे ही छटे बेतनायों की सपार्शे लागूभी सभी विभागों के करमचारियों को इसका ला मिला। लेकिन हमारी फाइल को जब बित विभाग से अबजेक्शन लगा के लोटा दिये गया कि ये जो करमचारी है ये हमारे एक सरकार के करमचारी नहीं है और ये जीला परश्यत के करमचारी है। तो हमारी आँखे खुली और हमें पता लगा कि हम तो कुछ भी नहीं है। करने के बाद फिर आदेश भी किये, विभागों को आदेश किये गए, सची महदें वहाँ थे कि इनकी फाइल को जो है विभाग में मर्ज करने के लिए जल्दी से नेक्स केमनेट की मीटिंग हुई उसमें प्रस्टूप किया जाए। लेकिन एक मीटिंग केमनेट की मीटिंग हुई दूसरी केमनेटिक की मीटिंग हुई। जब हुमारी पिएल नहीं लगी तो हमने 10 तारीकों, फिर हमारी स्टेट कार्य कारणी की मीटिंग हुई, जिसमें हमने गौर्मेंट को 15 दिन का अल्टिमेट गिया कि अगर 15 दिन के अंदर, अगर हमें ग्रामनी विकाश विभाग या पंचैती राज विभाग में मर्ज नहीं किया गया तो हम पैन डाउन स्ट्राइक पे चले जाएंगे दुरुभाग्यवस 23 तारीक को एक कैमरेट की मीटिंग होनी थी लेकिन इनकी अपनी पार्टी की मीटिंग चंडिगड में थी जिस कारणी ये मीटिंग जो है 25 तारीक को ही उसी दिन हमारा जो अल्टिमेट का टाइम था 25 तारीक का ओ भी उसी दिन पूरा हुआ हम बेट करते हमारी फाइल फिर भी कैमरेट के अजन्डे में सामिल नहीं थी और तीन चार बजे तक हमने गेट किया जब हमें ये पूरा पता लग गया कि अब हमारा कुछ नहीं होगा तो हम जो है 25 तारीक से जो है पैन डाउन स्ट्राइक पे चले गए हैं और हमारी ये स्ट हो जाएगी नोटिफिकेशन होने के बाद ही हमारी ये कलम छोड़ो जो हर्टाल है हमारा जो ये संगर्ष चला हुआ है ये तबी खत्म होगा तब तक हम बिल्कुल नहीं उठेंगे चाहे हमारे उपर कितना भी तबाव आए हमें कितना भी कुछ भी सहना पड़े हम इसके बीलकुल पूरी तरह से त्यारे है और हमारा पूरा हीमाच Wal clutch विरोज जिता रहें हैं नयला मैं पंचायद सचिव जोती शर्मा जिलापरिशत, काडर, महासंग, करमचारी वा अधिकारी आज हमारी कलम छोड़ो हर्ताल का आठवाँ दिन है हमारे सभी साथी जिसमें पंचायद सचिव, तक्नीकी सहायक, कनिष्ठ अभी अन्दा वह हमारे सहाय कभी अंत्रा सभी एक जुटता के साथ इस हर्ताल में खड़े हैं जिसमें हमारी हिमाचल परदेश सरकार से एक मात्र मांग है कि हमें विभाग जो की गरामीन पंचायती राज विभाग या आडेडी विभाग किसी में भी हमें जल से जल विले किया जाए ताकि हमें सरकार द्वारा मिलने वाली सभी सुविधाय मिले वह हमें उस पंचायती राज विभाग या आडेडी विभाग में वो दरजा मिल सके अत्य हमें हम सरकार से यही गुजारिश करते हैं वहां में माननीय मुख्यमंत्री जी से भी यह आशा रहेगी कि भी जल्द से जल्द हमारी इस मांग को पूरा करेंगे धन्यवाद अधिकारियों को जिसका लाव दिया गया प्रंतु जो हमारी ये कैटागिरी है जिसमें एक्सिंज हैं से जेज जैस depends प्रझाइज़ ऑर टेक्निकल वैस्सिस्टेनटं इनको इस लाव प्रापते नहीं हुआ तो उसमें इस लाप क्राप्ता भी हुआ देगा हुआ गया तो हमारी जो अदिक्रिश करमच्री यह जो हमारे बैटक होने के बाद मैं उन्हें ने हमारी पाइल सर्कार की करमचरी नहीं है ये सरकार के करमचरी ना हो करके एक संस्ता जिसका नाम जिला परश्यद है उसके करमचरी है तब जाकर के हमें जो हमारे 4700 करमचरी हैं को पता चला कि हम पिछले 22 बरसों से अंधेरे में ही हैं कि हम सरकार के करमचरी हैं और जब ये अंधेरा हमारी आँखों के सामने स रखे होने के बाद एक जील्य परफेकारी इसमेर कर्मचार्य महासंख कर गठन किया गए जिसकी बैठक सोरण मैई 12 माय को शिमला में हुई और में बैठक होने के बाद can join साथ six Wars शाच्या और सीम साव ने 24 मई को हमें बैटर के लिए बुलाया और हमारी जो कारे कार्णी के सिदस्से हैं वो शिमले में गए मुखे मंतरी मोहदे के साथ बैठ कुई जिसमें हमारे विवाग के उच्छा दिकारी भी थे और मंतरी मोहदे भी थे और सीम साव द्वारा अधेश दिये गए कि आप जो है इनकी जो फाइल है क्रिपया वो अगली काविनेट में लेके आएं ताकि इनकी मांगे को पर बचार किया जा सके पर उसके बाद मैं एक कैबिनेट दूसरी कैबिनेट हुई हमारी फाइल के उपर कोई चर्चा नहीं हुई चर्चा तो दूर की बात है हमारी फाइल कैबिनेट में नहीं लाई गे उसके बाद मैं 10 जून को हमारी एक बैठक राज्यस तरिये बैठक जो है शिमला में हुई हमारे अध्यक्स जी के अध्यक्स्ता में और उसमें सभी ने यही निर्ने लिया कि अगर सरकार हमारा जो एंस्टान न्यूस के लिए